टोल प्लाजा पर टोल टैक्स लेने की वजह से जो जाम लगती है और टोल टैक्स लेने के आड़ में जो धांधलीबाजी टोल बूथ पर होती है, उसको रोकने के लिए अब सरकार एक नई नियम लाने जा रही है। इससे आप टोल बूथ पर लगने वाली जाम से तो बच ही जाएंगे और इसके अलावा आप एनएच पर जितनी दूरी यात्रा करेंगे आपको उतना रुपया ही चुकाना पड़ेगा। अभी जब भी आप किसी एनएच से गुजरते हैं और रास्ते में अगर टोल प्लाजा मिल गया तो आपको कम से कम 60 किलोमीटर यात्रा करने की जो चार्ज है वह देना पड़ता है। लेकिन अब सरकार का एक नया नियम आ गया है जिसके बाद अगर आप 20 किलोमीटर यात्रा करेंगे तो आपको 20 किलोमीटर के ही चार्ज देने होंगे और किसी भी टोल प्लाजा पर अब आपकी गाड़ी को रोका नहीं जाएगा। टोल प्लाजा का जो चार्ज है आप पर बनता है वह सीधे आपके खाते से काट लिया जाएगा। टोल प्लाजा पर जाम लगने की वजह से देश को हर साल एक लाख हजार करोड़ रुपए का नुकसान होता है और आम लोगों का समय भी खराब होता है, साथ ही गाड़ी के ईंधन भी बर्बाद होते हैं। आज के इस वीडियो में टोल बूथ से जुड़ी नए नियम के बारे में पूरी जानकारी आपको देंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम घनश्याम सिंह है और आप Janta Junction देख रहे हैं। दरअसल टोल प्लाजा पर टोल टैक्स वसूलने की वजह से जो जाम लगती है, उस जाम की वजह से लगभग एक लाख करोड़ का ईंधन फालतू में बर्बाद होता जा रहा है और जाम की वजह से ट्रांसपोर्ट वाली गाड़ियों के समय से नहीं पहुंचने की वजह से हर साल करीब पैंतालीस हजार करोड़ रुपए का नुकसान हो रहा है। अगर दोनों अमाउंट को जोड़ दे तो हर साल करीब एक लाख पैंतालीस हजार करोड़ रुपए का नुकसान हो रहा है, जो देश की अर्थव्यवस्था और आम लोगों की जेब पर भी काफ़ी असर डाल रहा है। इन मुश्किलों से निपटने के लिए अब सरकार एक नई नियम बनाने की तैयारी कर रही है। इस नए नियम के तहत सभी एनएच सड़कों पर बने टोल बूथ पर एएनपीआर यानी कि automatic number plate reader camera लगाया जाएगा और सभी गाड़ियों के नंबर प्लेट भी चेंज हो जाएंगे। गाड़ियों के नंबर प्लेट में ही जीपीएस सिस्टम लगवाया जाएगा और एएनपीआर कैमरा गाड़ियों की नंबर प्लेट से सीधे जीपीएस के माध्यम से यह चेक कर लेगा कि यह गाड़ी कितने किलोमीटर तक नेशनल हाईवे सड़क पर चली है और उसी हिसाब से गाड़ी जिनके नाम पर रहेगा यानी कि गाड़ी के मालिक के खाते से टोल टैक्स जो होता है वो काट लिया जाएगा। मतलब कि इस नियम के शुरू होने के बाद सबसे पहले सभी गाड़ियों की नंबर प्लेट बदलवाए जाएंगे और सभी टोल बूथ पर एएनपीआर कैमरा लगाया जाएगा। आपके गाड़ी के नए नंबर प्लेट में जीपीएस की सुविधा इंस्टॉल की जाएगी और जब भी आप किसी टोल प्लाजा से निकलेंगे तो आपकी गाड़ी को कोई रोकेगा नहीं, क्योंकि एएनपीआर कैमरा खुद आपकी नंबर प्लेट को स्कैन कर लेगा और आप नेशनल हाईवे सड़क पर जितनी दूरी की यात्रा किए हैं उस हिसाब से आपके बैंक खाते से टोल टैक्स काट लिया जाएगा। इस नए नियम के आने से आपका समय तो बचेगा ही और साथ ही साथ जाम में फंसने की वजह से जो फालतू का इंजन जल रहा था वह भी बचेगा। पिछले साल संसदीय सत्र के दौरान केंद्रीय परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने इस नए नियम के बारे में बताया था और इसको लागू करने के लिए तैयारी करना भी शुरू कर दिया था। नितिन गडकरी ने कहा था कि इस नियम को लाने से लोगों की समय बचेगी, फालतू का ईंधन नहीं जलेगा, इससे आम लोगों के साथ साथ देश की आर्थिक व्यवस्था भी सुधरेगी और टोल प्लाजा पर टैक्स वसूलने के नाम पर जो धांधली हो रही है उस पर भी निश्चित रूप से लगाम लगेगा।
इस नए नियम में आप जितनी दूरी तय करेंगे उस दूरी के हिसाब से ही आपके बैंक खाते से डायरेक्ट रुपया काट लिया जाएगा। नितिन गडकरी ने सभी नए गाड़ियों में जीपीएस वाली नंबर प्लेट लगाने का आदेश भी दे दिया है और पुरानी गाड़ी रखने वाले लोगों को अपना नंबर प्लेट बदलवाना पड़ेगा और नया नंबर प्लेट लगवाना पड़ेगा जिसमें जीपीएस की सुविधा दी गई है। नितिन गडकरी ने कहा कि अभी अगर कोई आदमी 20 किलोमीटर की दूरी भी नेशनल हाईवे पर तय करता है तो उसको कम से कम 60 किलोमीटर का जो टोल टैक्स है वह देना पड़ता है। लेकिन जब यह नियम आ जाएगा तो नए जीपीएस आधारित नंबर प्लेट के जरिए एएनपीआर कैमरा खुद आसानी से दूरी को ट्रैक कर लेगा। जो लोग जितनी दूरी तय करेंगे उनसे उसी दूरी के हिसाब से ही टोल टैक्स लिया जाएगा। अगर यह नया नियम लागू हो जाता है तो इससे सीधे तौर पर एक लाख पैंतालीस हजार करोड़ रुपए का जो नुकसान है वह भी बचेगा, जिससे देश की अर्थव्यवस्था में भी सुधार देखने को मिलेगा। हालांकि नितिन गडकरी ने सभी नए गाड़ियों में जीपीएस वाली नंबर प्लेट लगाने का आदेश तो दे दिया है, लेकिन देखने वाली बात यह होगी कि आखिर यह नितिन गडकरी के इस आदेश का पालन कब से किया जाता है और कब से यह नया नियम जमीन पर उतरता है। बाकी अब आप इस नए नियम के बारे में क्या ख्याल रखते हैं, अपनी बातें हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। वीडियो को शेयर कीजिए और अगर हमारा यह वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिए। अगर Youtube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं और मैं घनश्याम सिंह। वीडियो में अंत तक हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।